नमस्ते दोस्तों बविता की किचन में आपका सवगत है तो मैं आज आपके लिए चाई की रेसिपी लेकर आई हूँ अब आप कहेंगे चाई बनाने में कौन सी बड़ी बात है कोई बड़ी बात ने है पर चाई ऐसी बननी चाहिए कि आप दिन भर ठक के आए तो एक घोट प आप उतना बना सकते हैं मैं यहां पे तीन गिलास पाने डाल रहे हूँ और मैं एक चमच चाय पत्ती कर डालूंगी यहीं पे ज्यादा चापत्ती डालने से चाय हमारी करचाने लगती है तो हम एकी चमच चापत्ती यहां पे एड़ करेंगे यहां पे मैं तीन चमच सक्कर कर दाल रहे हूं हमारे यहां कुछ ज्यादा ही मीटा पसंद करते हैं तो मैं यहां पर तीन चमज डालू आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं कमियां ज्यादा जितना आपको पीना हो मीटा तो इसे हम उबलने देंगे यहां पर मैंने एक अधर का टुकड़ा दो इलाइ ऑप इतना कोटिए हु इतना कोटों की उससे रस बहार आजाए आपको इतना कोटना है उसे तभी चाय में जो चाय का टेस्ट है वह इसी से आता है चाय के जो रसे न अद्रक कर रस उसी से हमारे चाय को अच्छा टेस्ट मिलता है तो हमने यहां देखिए कूटके रख लिया है अब हमने इसे चाय में डाल दिया चाय हमारा उबल रहा था और इसे हम उबालेंगे दो मिनट अद्रक और इलाइची डालके इसे अच्छी तरीके से उबाल लेंगे तो चाय देखिए उबल चुका है अब यहाँ पर मैंने उसी मेजरमेंट से देड़ गिलास दूद हम डालेंगे इसमें और इसे भी हम अच्छा उबाल आने तक उबाल लेंगे ताकि थोड़ा भी कच्छापन हमारे चाय में ना रहे अब पीते ही दिन भर की ठाकान आपकी मिट जाए ऐसी चाय बने तो देखिए उबाल आना सुरू हो गया है दिरे-दिरे हमारे चाय में तो ऐसे ही हमें दो से तीन उबाल लेकर आणा है अपने चाय में लो टू मीडियम फिल्म पे ऐसे ही हम 1 देखिए उबाला अना सुरू हो गया है अब ना चाय मेत तो अब आज को करेंगे लो फिलेम पे करके इसे हम अच्छी तरीके से पका लेंगे देखिए उबाल आ रहा है तो इसी तरीके से हम इसे पकाना है चाई को तो इसी तरीके से हम अपनी चाई को पकाएंगे देखिए दूसरा उबाल भी आ गया है चाई में तो चाई हमारी पके एकदम रेडी है अब हम आपको चान के दिखाएंगे देखिए चाय पक्क एकदम रेडी है अगर मेरा वीडियो यह आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक शेर कमेंट कर दीजिए चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए